नमस्कार मैं आनंद आप लोग का शुरागत करता हूं अपने यूट्यूब चेनल दग्यान सेविल सर्विसेस में और आज हम कोस्चन आफ दी डे में लेकर के आये हैं एक बहत्रीन कोस्चन और इसको बनाने का एक सबसे बहत्रीन तडिका सकेंडों में आप इस कोस्चन को कर सकते हैं चलिए इस कोस्चन को हम देखते हैं कर्य ताज फल में 68% पानी पानी है और सूखे फल में 20% पानी है तो सब किलोग्राम ताज फल से कितना सूखा फल प्राप्त किया जा सकता है तेकि इसको बनाने से पहले हम आपको बता दें कि जैसे कोई एक नमबर है जैसे कि मान लेजिए एक नमबर है 100 एक नमबर है 100 दूसरा कुछ नमबर ले ले लेते हैं कि सपोज मानिए एक नमबर है आपके पास है 120 120 और इसको हम दो नमबर के टर्में तोर करके लिखते हैं दस गुना में बाड़ा अब इसी 120 को हम फिर से लिखते हैं जैसे कि हम 10 को घटा करके कर दी इसको लिख देते हैं हम 8 और इसको लिख देते हैं 15 अब देखेंगे ति यह 10 था मतलब पहले एक नमर 10 था अब यह घट करके 8 हो गया अगर पूछा जाए किस रेशियो में घटा है तो आप कहिएगए यह जो है 5 रेशियो चार में घटा है तो दी मिंस जो दूसरा नमर होगा वो इसी के जश्ट अपोजिट में इंक्रीज होगा तो आप इंक्रीज करिए तो 5 तीया ही 12, 5 तीया ही 15 देखें यह 5 से 4 हो गया था दूसरा नमर जो होगा चार से 5 पाँच इनक्रीज हो गया तो इसी मेथड का प्रयोग करके हम इस को सॉल्व करेंगे हम इसको हटाते हैं अब जिसे देखिए लागू कहा होता है कि वह चीज जो चीज फिक्स रहता है जो चीज फिक्स रहेगा वहीं पर ये चीज लागू होगा अगर हम बोले कि ताजे फल म यहां पर फिक्स क्या हो गया तो यहां पर जो फिक्स हो गया इसे 68% पानी है और सूखे में 20% पानी है तो यहां पर जो फिक्स हो गया यहां जो ड्राय हो गया वह फिक्स है कि ताजे फल में 68% पानी है तो सूखा कितना रह जाएगा कि यहां फिक्स क्या हो गया तो आप कह और सट परसेंट पानी है तो सूखा कितना हो जाएगा तब कहिएगा 32 परसेंट शुखा हो गया अच्छा अब दूसरे में देखेंगे सूखे फल में 20 परसेंट पानी है तो यहां पे सूखा कितना हो गया तो कहिएगा यहां पे सूखा हो गया 80 हो गया सूखा यहां पे अग का मतलब जो quantity होगा वो पांच से घट करके यह दो हो जाएगा जो quantity हो जाएगा वो पांच से घट करके दो हो जाएगा एक सके पांच से घट करके हमारा quantity दो हो जाएगा अगर हम देखें कि यह हमारा मात्रा होगा यह हो गया हमारा total पहले कितना था तोटल और यहो गया अभी कितना है present में यह हो गया पर्जेंट में कितना है अब देखिए पाले कितना था टोटल सौँ करजी था ते काने का उपिर से आपको रिपीट कर देना चाहते हैं कि ताजा फल में 80% पानी है, तो सबसे पहले ये पता करना है, कि यहां पर fix क्या चीज़ रह जाएगा, तो हम कहेंगे, पानी कोई चीज, अगर कोई चीज है आपके पास, तो उसमें फल है, तो उसमें fix क्या रहेगा, फिक्स रहेगा आपका सूखा, सूखा पदार्थ फिक्स रहता है, जैसे पानी और चीनी का मातरा लेंगे, तो पानी और चीनी के मातरा में फिक्स क्या रहेगा, अगर पानी को गर्म करेंगे, तो पानी उड़ जाएगा, चीनी फिक्स रहेगा, उसी तरह से ताजा फल है, उ वहां पे 20% पानी है तो सूखा कितना हो जाएगा 80% हो जाएगा मतलब quantity जो है 2 और 5 में घट रही है quantity जो हो गया वो 2 और 5 पांच में घट रही है इसका मितलब हो गया जो फ़लो की मातरा होगी वह 5 से घट करके 12 इसी का reverse में हो जाएगा 5 से घट करके 2 मतलब पहले 5 होगा तो घट करके अब हो जाएगा दो हो जाएगा तो पहले जो था 100 किलोगराम ताजा फल था ये जो हो गया ये फ्रेस वाला हो गया पांच था तो पांच का भीलू दिया गया था सो पांच का भीलू सो हो गया तो एक का भीलू आजाएगा 20 दो का भीलू हो जाएगा आपका 40 उम